नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करो और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो क्वेरीज है उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल palm reading पर आएंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपका हेल्थ के रिगार्डिंग है कि हेल्थ कैसा रहेगा। तो यहाँ पर जो आपकी हार्ट लाइन है, जिसे सीमेन लाइन कहते हैं, जिसमें हार्ट और माइंड लाइन एक तकरीबन एक ही हो जाता है, ये पूरा का पूरा आइलैंड के फॉर्मेशन के साथ चल रहा है। आइलैंड यानी द्वीप की आकृति के साथ, द्वीप की आकृति ऐसे बीच बीच में इस प्रकार से बनती है। द्वीप की आकृति होना हृदय रेखा पर हमेशा स्वास्थ्य संबंधी विषयों को लेकर के तनाव देता है। इस कंडीशन में स्वास्थ्य के विषय में कुछ ना कुछ लगा ही रहता है, अब वो चाहे वायरल हो, चाहे इंटरनल कोई एक प्रकार से हेल्थ के रिगार्डिंग डिस्टर्बेंस हो, या हेल्थ में स्टेमिना एनर्जी के रिगार्डिंग कोई डिस्टर्बेंस हो, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो, तो ये सारे कॉम्बिनेशन क्या करते हैं कि लगातार हेल्थ के रिगार्डिंग स्ट्रेस, स्ट्रगल या कुछ ना कुछ माइनर इश्यूज़ में इन्वॉल्व करते हैं। इसके कंपैरिजन में आपकी लाइफ लाइन की स्थिति बहुत सुधरती दिख रही है, क्योंकि लाइफ लाइन में भी दिख रहा है कि बचपन से ही आपको स्वास्थ्य संबंधी विषयों को लेकर के बहुत ज़्यादा तनाव और घरेलू तकलीफ परेशानी भी ज़्यादा रही है। लेकिन यहाँ एक अच्छी बात यह है कि जो लास्ट इशू दिखाई दे रहा है स्ट्रांगली, वो दिखाई दे रहा है थर्टी फोर के एज में। उसके बाद से लाइफ लाइन की स्थिति धीरे धीरे ठीक हो रही है और यहाँ पर अगेन एक रेखा की यानी एक और आइलैंड की अवेलेबिलिटी हो रही है। और इस समय को अगर यहाँ पर जज करें तो ये निकल के आएगा अराउंड थर्टी नाइन से फोर्टी वन के मिड में। उसके बाद से जो लाइफ लाइन की स्थिति वो बहुत स्मूथली हो रही है और फिर इसका देखेंगे तो सपोर्टिव लाइन के द्वारा लाइफ लाइन आगे की तरफ बढ़ रही है। तो आने वाले समय में हेल्थ के रिगार्डिंग उतना इशू नहीं रहेगा, लेकिन हार्ट लाइन इस बात को दर्शा रहा है कि आपको कोलेस्ट्रॉल, शुगर के रिगार्डिंग स्ट्रगल आ सकता है और एक प्रकार से हार्ट के रिगार्डिंग भी प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए इस कंडीशन में रेगुलर बेस्ड प्राणायाम करना, योगा करना, कुछ ना कुछ एक्सरसाइज करना या फिर जॉगिंग करना बहुत ज़्यादा, या टहलना एटलीस्ट सुबह जल्दी आवश्यक है, ताकि पूरे के पूरे ऑर्गन्स के रिगार्डिंग एक प्रकार से अच्छा सिस्टम जनरेट हो सके और हार्ट लाइन और सभी रेखाओं के रिगार्डिंग पॉजिटिविटी बढ़ सके। क्योंकि जब हम सुबह जल्दी उठ के टहलते ही हैं तो फ्रेश एयर जो हमारे अंदर जाता है वो प्योर शनि है, और शनि है वायु तत्व, शनि ही है प्राण। तो यहाँ पर प्राण एक तो व्यक्ति का बढ़ने लगता है, आयु बढ़ने लगती है, स्वास्थ्य संबंधी विषयों में सुधार होने लगता है। तो यहाँ पर ये आप एक काम डेफिनेटली करिए। आपका लाइफ लाइन तो बहुत सुधरता दिखाई दे रहा है, लेकिन हार्ट लाइन भी बहुत जल्दी सुधर जाएगा। देन आफ्टर फिर आपको किसी बात की चिंता हेल्थ के रिगार्डिंग मोस्टली नहीं रहेगा। अदरवाइज़ किसी न किसी चीज़ में उलझते हुए बार बार हेल्थ के रिगार्डिंग देखने को मिलेंगे। दूसरा प्रश्न है बिजनेस कैसा रहेगा। तो देखिए आपका जो मरकरी माउंट है उसके ऊपर आप बारीकी से देख सकते हैं कि यहाँ पर रेखाओं की अवेलेबिलिटी है। तो बिजनेस में तो स्कोप अच्छा है, लेकिन क्या है, अगर मेजर बात किया जाए कि आपका जो हार्ट लाइन है वो हार्ट लाइन हमारे इमोशंस को, हमारे हेल्थ को कैरी करता है, हमारे वर्क टेंडेंसी को दर्शाता है कि हम किस प्रकार से फोकस होकर काम करते हैं। जब ये डिस्टर्ब होता है तो व्यक्ति के हथेली में चाहे कितनी ही अच्छी रेखा क्यों ना हो, कितने ही अच्छे योग क्यों ना हो, लेकिन वो सफल नहीं हो पाते, क्योंकि जब तक व्यक्ति का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा काम अच्छे से नहीं हो पाएगा। आपके हथे-, हथेली में सीमेन लाइन है जो इस बात को दर्शा रही है कि आप बहुत वर्कोहोलिक हैं, खाली बैठना पसंद नहीं करते हैं, इवन बीमारी में, में भी काम करते हुए देखने को मिलते, लेकिन बीमारी में काम करना और स्वस्थ होकर के काम करना ज़मीन आसमान का अंतर है। तो इसीलिए बिजनेस सेंस लक ठीक है, सब बढ़िया है। इवन खुद का घर भी आपका निश्चित रूप से हो पाएगा और आने वाले हार्डली तीन से चार साल के अंतर्गत हो जाएगा, क्योंकि बहुत प्रोमिनेंट यहाँ पर आपका जो है रेक्टेंगल का साइन बनता दिखाई दे रहा है। तो ये प्रॉपर्टी ही देता है और ये आपको मोस्टली देगा फोर्टी सेवन एंड एट के एज के आसपास में। सारे योग सही हैं, बच्चों से भी लाभ अच्छा मिलेगा क्योंकि जुपिटर पे गुरु वलय का चिन्ह है, ये आपको धार्मिक बनाएगा, आपके बच्चे भी धार्मिक व संस्कारी रहेंगे। शनि के ऊपर भी सिंबल का साइन है तो बहुत अच्छा वेल्थ ये क्रिएट करेगा, पैसा अच्छा देगा। यहाँ पर भी फिश सिंबल का साइन क्रिएट हो चुका है जिसके कारण बहुत एक्सट्रीम लेवल का सक्सेस बिजनेस में रहेगा। सब, सब ठीक है, लेकिन जब तक ये हार्ड लाइन ठीक नहीं रही तब तक आप इंजॉयमेंट कैसे कर पाएंगे? जब तक स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो इतनी सफलता का जो लाभ है वो कैसे व्यक्ति उठा सकता है? तो आप अपने सबसे पहले स्वास्थ्य के विषय पर भरपूर ध्यान दीजिए, आदत अच्छी डालिए खान पान से लेकर के अपने दिनचर्या को मेंटेन करने तक की। जब ये इसकी स्थिति ठीक हो जाएगी, जब यहाँ आइलैंड के फॉर्मेशन थोड़े से कम होना शुरू हो जाएंगे, जैसे लाइफ लाइन तो अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है, लाइफ लाइन हमारे जीवन शैली को दर्शाता है कि जीवन में कोई बहुत ज़्यादा उठापटक होने नहीं वाला है, लेकिन हार्ट लाइन अभी भी डिस्टर्ब है, तो ये जैसे ही ठीक हुआ सारे के सारे प्रोस्पेक्ट आपके जीवन में पॉजिटिव होते दिखाई देने लगेंगे। आपको खुद ही बहुत ज़्यादा हर काम में मनोरंजन जो है, हर काम से संतुष्टि, हर काम से प्रगति होता हुआ दिखाई देने लगेगा। तो अब यहाँ पर आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फिंगर की लेंथ है पूरे पाम के कंपैरिजन में नॉर्मल है, इसको ना ज़्यादा लॉन्ग कहेंगे ना ज़्यादा शॉर्ट कहेंगे, लेकिन ये एक डिटेल्ड एनालिटिकल पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है, जिसके कारण हर काम को सोच विचार के करना, अपने आप को प्री प्लान रखना, लाइफ में एक एक स्टेप फूक फूक करके रखना, पेशेंस बहुत अच्छा देखने को मिलना, किसी के अंडर में भी कंफर्टेबली वर्क कर पाना, तो अपने अंडर में भी दूसरों को एक अच्छे से काम निकलवा पाना, ये सब बेसिक नेचर में होता है। इस प्रकार के गैप थोड़े से ज़िद्दी स्वभाव दे देते हैं और इसके तहत यह बहुत इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच को क्रिएट करता है, जिसके तहत कभी किसी की सुनना या फिर बहुत ज़्यादा अपने थिंकिंग डिज़ायर के रिगार्डिंग कॉम्प्रोमाइज़ करना ये बेसिक नेचर में नहीं होता है। इसलिए खर्चीलापन यहाँ पर वह ज़िद्दी किस्म का व्यक्तित्व ज़्यादा देखने को मिलता है।
लिटिल फिंगर जब भी थोड़ा डिस्टेंस में चलती बाकी फिंगर के, तो ऐसे जातक सुन सबकी लेते हैं और अंततः करते अपने मन की हैं। और लिटिल फिंगर तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर तक भी पहुंच रहा है, तो communication skill, marketing skill, work management ठीक रहेगा। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लिए फर्स्ट फिंगर स्ट्रॉन्ग है तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, तो जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं और as a leader, adviser, guider, consultant अच्छा वर्क करते हुए भी देखने को मिलता है। तो ये इस बात को दर्शा रहा है कि समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा तो आपका कुल मिलाकर के बढ़िया रहेगा। फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ भी है, तो अध्यात्म रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति भी रहेगी। और फिंगर के ऊपर आड़ी रेखा आपके थोड़े से ज़्यादा है, जो बार बार होने वाले रिश्तों में अनबन, मतभेद, दूरियों और तनाव को व्यक्त करता है कि रिश्ते नाते लंबे टिक नहीं पाते, अच्छे से चल नहीं पाते और कहीं ना कहीं बार बार रुकावट या फिर थोड़ा सा एक प्रकार से अलगाव, दूरियां आ जाती हैं। फिंगर के नोट यहाँ डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की भी निशानी होता है। तो डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस डेवलप ठीक है और इंटरनल मार्क्स की स्थिति भी तकरीबन ठीक है, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव इंडिकेशन है हेल्थ के रिगार्डिंग, क्योंकि ये जब पर्वत वीक होता है अंदरूनी मंगल का, तो रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये मजबूत बनाता है। थंब का जो साइज़ है वो यहाँ पर आपका लंबाई में ठीक जा रहा है, तो बातों को याद रखने की सक्षमता, सीखने समझने की सक्षमता बहुत सही ये देता है और छोटी से छोटी वो पुरानी से पुरानी बातें भी क्लियर कट याद रहती है। यव का चिन्ह जो आप देख रहे हैं ये आलीशान घर का सुख भी देता है और इस कंडीशन में अगर मेडिटेशन किया जाए, दान धर्म पूजा पाठ हमेशा किया जाए, तो जीवन में कभी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती ही नहीं है मांगने की, हर चीज़ ऑटोमेटिकली मिलती है। तो धर्म के माध्यम से, अध्यात्म के माध्यम से इंट्यूशन, सिक्स्थ सेंस भी इम्प्रूव होता है और लग्जरीज, कंफर्ट और किसी भी काम में एकाग्रता भी बढ़ती है। सेकंड फेलेंस लंबा है तो तथ्यों के साथ बात को कहने की आदत होती है, लेकिन कभी किसी प्रकार की आप बहसबाजी में मत पड़िएगा, क्योंकि इसमें आपका समय भी समय भी ज़ाया होगा और अंततः निष्कर्ष भी पॉजिटिव नहीं आएगा। पाम का जो साइज़ है वो आपकी लंबाई में ज़्यादा है, रेक्टेंगुलर पाम है, तो शारीरिक मेहनत के कंपैरिजन में मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाते हैं। और इसे ए, देखा जाए तो बेसिकली फायर एलिमेंट हैंड कहते हैं, जो emotional, impatient and impulsive type का नेचर क्रिएट करके देता है। नीचे का एरिया ज़्यादा डेवलप्ड होने के कारण थोड़ा मनमौजी किस्म का व्यक्तित्व होता है, इंस्पिरेशन मोटिवेशन ज़्यादा होता है और इस कंडीशन में कई मरतबा बिना सोचे समझे काम करने की जो है योग्यता भी प्राप्त होती है। अब यहाँ पर देखेंगे तो शुक्र आपका एक्टिव ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में जीवन में लग्जरीज कंफर्ट अच्छा रहेगा। गुरु भी अच्छा विकसित है तो बच्चों से सुख मिलना, ये समाज में पद प्रतिष्ठा अच्छा होना वो दिखाई दे रहा है। और चंद्र भी विकसित ठीक है, तो जीवन में कभी भी खान पान, घूमना फिरना, सुख समृद्धि के रिगार्डिंग कोई भी कमी आपको नहीं आने वाला है। अब वापस आते हैं गुरु के क्षेत्र पर, तो गुरु पर जो ये आड़ी रेखा जा रही है इसे गुरु वलय कहते हैं। गुरु वलय का तात्पर्य वो होता है जिसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा धार्मिक देखने को मिलते हैं, तमाम तरह के धर्म ग्रंथ और रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ने लगता है और इसीलिए आप जैसे जातकों के ऊपर ईश्वर की विशेष कृपा, अनुकंपा मौजूद होती है। इसलिए अगर किसी के लिए आपके मन से दुआ निकल गई तो बहुत जल्दी किसी सामने वाले को लग जाती है।
दूसरी बात, जो रूढ़िवादी किस्म की पद्धतियाँ होती हैं उसको अपनाने वाले होते हैं, इसलिए बच्चे भी इस कंडीशन में संस्कारी निकलते हैं क्योंकि उनमें अच्छे संस्कार आप जैसे आप जातक दे पाते हैं। सांसारिक पारिवारिक दृष्टिकोण से ये सुखमय जीवन शैली दे देता है। शनि के क्षेत्र से थोड़ा सा दबाव आ रहा है, इसीलिए इन लॉस के रिगार्डिंग थोड़ा वैचारिक अनबन मतभेद आ सकता है। बाकी देखा जाए तो गुरु की स्थिति वास्तव में बहुत ठीक है, जो ज्ञानवर्धक किस्म का व्यक्तित्व देता है। शनि का क्षेत्र जब भी दबता है तो हमेशा रिजल्ट मिलने में, किसी चीज़ का रिजल्ट आने में देरी होने लगता है। और शनि के ऊपर जब भी अधिक रेखा मौजूद हो तो हमेशा एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने का आदिपन होता है, अनेकों कामों में इंटरेस्ट एक ही समय पर आ जाता है, इसलिए जीवन में भागा दौड़ी काम के रिगार्डिंग ज़्यादा होने लगती है। भाग्य की जो स्थिति है आपकी वो तकरीबन शनि के क्षेत्र तक पहुंच पा रही है, तो चाहे कितना ही जीवन में कष्ट, अड़चन, बाधा, तकलीफ, रुकावट क्यों ना आ जाए, लेकिन आपका सारा का सारा इच्छा मनोकामना अंततः पूर्ण होगा, सारा का सारा एक प्रकार से मन का काम हो पाएगा। और यहाँ पर जो सबसे अधिक गाढ़ी रेखा काट करके जा रही है राहु की, वो आपको काट करके गई है छत्तीस की उम्र में और एक तकरीबन चालीस और इकतालीस के बीच में। तो इन दोनों पीरियड में सबसे ज़्यादा धन हानि, मानसिक तनाव, घरेलू तकलीफ, परेशानी जैसी चीज़ों से भी गुजरना पड़ा था। फिर जब डबल यहाँ पर मून लक लाइन चलती है तो एक से ज़्यादा कार्यों में मन लगता है और एक से ज़्यादा चीज़ों में स्किल्स भी देखने को मिलता है। तो मून लक लाइन आपके मन को डिनोट करती है, तो मन में हमेशा नए नए प्रकार की विचारधारा या नए नए प्रकार के काम करने के जो योग है वो चलते रहते हैं। अब जो आपको प्रॉपर्टी के बारे में बताया कि वो हंड्रेड परसेंट होगा फोर्टी सेवन एंड एट के एज में, वो इसलिए कहा गया क्योंकि यहाँ पर ये जो रेक्टेंगल का साइन बनता है ये मंगल का क्षेत्र है, ये वाला बीच का, और मंगल कारक होता है भूमि का। तो जब भी इधर triangle, रेक्टेंगल ऐसे कोई भी साइन बनते तो ये प्रोटेक्शन के साइन है। और जब भाग्य रेखा के ऊपर बन रहे यानी किस्मत साथ देगी तो जो भी इच्छा मनोकामना उसकी पूर्ति होगी। तो स्क्वायर इस बात को डिनोट कर रहा है कि बहुत आलिशान घर फोर्टी सेवन एंड एट के आसपास में आपको हंड्रेड परसेंट बनेगा। इसके बाद में देखेंगे तो शनि पर बस इस एक थोड़ी खराबी ये है कि जो पर्वत है वो थोड़ा दबा हुआ है और रेखाएं ज़्यादा हैं, तो आप अननेसेसरीली एक्टिविटी बार बार करते रहते हैं, टेम्परेरी बेनिफिट के लिए लॉन्ग टर्म बेनिफिट खो देते हैं। तो इसीलिए आपको कंसंट्रेशन यानी एकाग्र होकर के काम करना चाहिए, ज़्यादा मन नहीं भटकाना चाहिए या फिर अनेकों क्षेत्रों में हाथ डालने से बचना चाहिए। बीच में जो रेखा देख रहे हैं शनि और सूर्य के, इसे विद्या रेखा कहते हैं। दूसरों को एडवाइस और सजेशंस अच्छे से दे पाते हैं। और जो सूर्य की रेखा है वो भी इवन लंबी है क्योंकि मस्तिष्क रेखा के ऊपर से निकल रही है। तो जब भी मस्तिष्क रेखा से सूर्य की रेखा या उसके ऊपर से निकले तो व्यक्ति अपने जीवन में जितना उम्मीद करते हैं कि नाम इज्जत हो उससे ज़्यादा ही प्राप्त होता है। और वो सब किसके द्वारा प्राप्त करते हैं? अपने खुद के बुद्धिमत्ता, निर्णय लेने की योग्यता, अपने ज्ञान, अपने सूझबूझ के द्वारा अपना नाम इज्जत समाज में अच्छा कमा पाते हैं।
अभी सूर्य के ऊपर फिश सिंबल का साइन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो यशस्वी योग का निर्माण करता है, जिसके तहत आलिशान घर का सुख से लेकर कर नाम, समृद्धि, प्रसिद्धि, खुशहाली, धनवान सब होने के योग निर्मित होते हैं। लेकिन ये जो फिश का सिंबल है ये उतना पावर में नहीं है। देख सकते हैं यहाँ पर धुंधलापन है, इधर पर धुंधलापन है, अनेकों रेखाएं आ करके क्रॉस करके इधर से बीच से जा रही हैं, यहाँ से जा रही हैं। तो ये ऑब्स्टिकल्स को क्रिएट करता है कि ये, ये जो फिश सिंबल है इसका रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है। क्यों नहीं मिल पा रहा है? क्योंकि सूर्य की अनेकों रेखाएं ध्यान भटकाती है, फोकस में कमी करती है, एक्सपेक्टेड गेन से सक्सेस नहीं मिल पाता है। जितना मेहनत हो रहा है उतना रिजल्ट नहीं मिलता है, नहीं तो क्रेडिट नहीं मिलता है, नहीं तो मेहनत में या काम कर, एक प्रकार से कार्य करने के क्षेत्रों में परिवर्तन होने लगता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसीलिए आपको कहा गया कि अपने हेल्थ को आप जैसे ही ठीक कर लेंगे, आपका सूर्य से लेकर के सारे ग्रह का जो रिस्पॉन्स है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। और बहुत अच्छा होने का मतलब यह है कि मनचाहा परिणाम मिलेगा। अब जैसे सूर्य पर फिश सिंबल क्या करता है कि व्यक्ति को अपने हर काम में सफलता दिलाता है, लेकिन जब इतनी सारी रेखाएं हों तो फैमिली की तरफ से भी ऑब्स्टिकल्स आता है, उतनी छुट्टी नहीं मिल पाती या फिर उतना बड़ा रिस्क ही नहीं ले पाते कि कोई अच्छे लेवल का काम कर सके। तो जब यहाँ पर हेल्थ के रिगार्डिंग एक प्रकार से फ्रूटफुल रिजल्ट जब आने लगेगा, सूर्य का सहयोग अच्छा प्राप्त होने लगेगा, तो ऑटोमेटिकली रिस्क जो भी लेंगे फिर उसमें लाभ आपको मिलना ही है। और आप जैसे जातकों को तो लोन भी अच्छे से मिलता है, सद भी जाता है, यानी ख़त्म भी हो जाता है, और एक प्रकार से आपके द्वारा दूसरों का नाम होते हुए भी देखने को मिलता है। तो सूर्य मेरे हिसाब से तो बहुत सही है, बस थोड़ा सा इसको मेंटेन करने की आवश्यकता है, अदरवाइज नेम, रिस्पेक्ट या सक्सेस के लिए ये बहुत अच्छा इंडिकेशन दे रहा है। मरकरी माउंट के ऊपर जब भी एक से अत्यधिक रेखा होती है तो ये व्यापारिक गुण को दर्शाता है। व्यापारिक गुण का तात्पर्य है मीठी बोली, आकर्षित व्यक्ति तो अपने बातों से किसी को प्रेरित, प्रभावित या आकर्षित कर लेने की जो सक्षमता होती है वो बहुत ज़्यादा शानदार देखने को मिलता है। और ये सारे कॉम्बिनेशन आप जैसे जातकों को इस बात को दर्शाते हैं कि आप दूसरों को बांधे रखने की आपके अंदर जो सक्षमता है वो बहुत बढ़िया है। इसीलिए दूसरे लोग ईजिली अट्रैक्ट होते हैं, आपकी बात पर यकीन करते हैं और बिजनेस जो लक है वो यहाँ पर ही बढ़ाता है। इतने बड़े बड़े आइलैंड हेल्थ के लिए अगेन ठीक नहीं होते। और आपके केस में ये है कि जो हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा वो दोनों एक है, इसे कहते हैं सीमेन लाइन। और सीमेन लाइन बेसिकली व्यक्ति को बहुत ज़्यादा फोकस्ड पर्सनैलिटी देता है, अपने काम में निरंतर प्रयत्नशील होते हैं, लगातार काम करने की आदत या हर काम में या हर बात की जड़ तक जाने की आदत देखने को मिलता है। तो जो एक प्रकार से कंसिस्टेंसी है, फोकस है, उसको इस प्रकार की सीमेन लाइन बहुत अच्छा देती है तब जब कोई अनदर माइंड लाइन या हार्ट लाइन मौजूद ना हो। और आपके केस में हार्ट लाइन यहाँ पर एक अनदर मौजूद है और एक माइंड लाइन अनदर मौजूद है। ये हार्ट लाइन आपको इमोशनल नेचर दे रही है, सेंसिटिव पर्सनैलिटी दे रही है, जिसके कारण छोटी छोटी बातों से प्रभावित हो जा रहे हैं, बुरा मान जा रहे हैं, अच्छा मान जा रहे हैं या फिर इन्फ्लुएंस हो जा रहे हैं।
और जो सपोर्टिव यहाँ माइंड लाइन चल रही है वो थोड़ा आपको डीप थिंकर बना रही है, जिसके कारण हर बात के जड़ तक जाना, कुछ ना कुछ सोचते विचारते रहना, खुद के ख्यालों में रहने के जैसे योग है निर्मित हो रहा है। और ये जो अनदर सपोर्टिव लाइंस देख रहे हैं आप, ये भी आपकी माइंड लाइन ही है, लेकिन ये किरदार क्या निभा रही है राहु का। इसीलिए जो एक प्रकार से थिंकिंग है वो प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता, जो सोचते हैं उसके रिगार्डिंग काम प्रॉपरली कर नहीं पाते हैं, प्लानिंग प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं हो पाता क्योंकि ये माइंड लाइन एक्टिव नहीं है। तो इसीलिए ये जो है, इसीलिए यहाँ पर एक कंफ्यूज्ड मेंटेलिटी को क्रिएट करा है, जिसके कारण डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते। कौन सी बात से बुरा मान जाए, कौन सी बात अच्छी लगे, किस बात को लेके सीरियस हो जाए, इसको आप जज नहीं कर सकते। इसीलिए ये सेंसिटिव प्लस इमोशनल पर्सनैलिटी दे रहा है और उसके कारण रिलेशन के रिगार्डिंग दिक्कत आ रही है, क्योंकि रिलेशन में इसी कारण से उठापटक ज़्यादा होने लगता है, क्योंकि एग्रेशन भी आ जाता है, इमोशनल हर्ट भी किसी बात से हो जाती है, किसी से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा वो फुलफिल ना हो तो उस कारण भी इमोशनल हर्ट होते हैं। तो इस कंडीशन का जो सबसे सटीक रेमेडी है वो है प्राणायाम करना और हर सुबह जल्दी उठ वॉक करना। इससे शनि की स्थिति बहुत सही होती है, शनि के साथ सारे ग्रहों की स्थिति ठीक होती है, लेकिन शनि केतु बहुत ज़्यादा अच्छे रिस्पॉन्स देने लगते हैं, तो उससे internal peace, happiness, stabilization of emotions, ये सारी चीज़ें जब देखने को मिलता है तो स्वास्थ्य भी बहुत जल्दी सुधरता है और फिर जो भी इच्छा मनोकामनाएं हैं उसकी भी पूर्ति धीरे धीरे कर होना शुरू हो जाती है। अब यहाँ जो पहले बताया जा चुका है कि आपकी लाइफ लाइन का फ्लो बहुत अच्छा हो रहा है और बाहर की तरफ झुक रहा है, तो इसलिए यात्रा को सौभाग्य आपको अच्छा मिलेगा। और सबसे जो इंपॉर्टेंट लाइन है आपके हाथ में वो है गार्जियन एंजल लाइन। इस रेखा को प्रोटेक्शन लाइन कहते हैं, देवदूत रेखा कहते हैं और सहयोगी रेखा कहते हैं। ये रेखा का बेसिकली काम होता है लाइफ लाइन को सपोर्ट करना, यानी जीवन में ऐसे लोग मिलते हैं जो अंत तक सहयोग देने वाले होते हैं या फिर वो रेडी ही रहते हैं कि आपके जीवन में कोई दिक्कत आए तो वो मदद के लिए आए। और ये ईश्वर की कृपा अनुकंपा से ही मिलते हैं, क्योंकि हर एक व्यक्ति हर समय अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए अननोन व्यक्ति का भी सपोर्ट मिल जाता है। इसलिए तकरीबन उम्र यहाँ 24 के आसपास से आपको जो सहयोग दूसरों से मिलना शुरू हुआ वो अंत तक मिलता रहेगा और बच्चों से बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। इसलिए बहुत सारी जो है यहाँ पर स्ट्रेट लाइन आपके शुक्र पर्वत पर अवेलेबल है। और ये रेखा इस बात को एश्योर करती है कि आपकी हेल्थ ज़्यादा बिगड़ने नहीं देगा, शारीरिक, मानसिक या आर्थिक किसी प्रकार की तकलीफ में कोई ना कोई व्यक्ति विशेष सहयोग करेगा और ईश्वर से जो भी आपकी मुराद रहेगी अपने या दूसरों के लिए निश्चित रूप से पूर्ण होगी। इसीलिए हथेली में इतनी सारी रेखाओं के बाद, हार्ट लाइन डिस्टर्ब होने के बाद भी सारे के सारे जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। इधर भी उल्टा फिश सिंबल का साइन है शनि के ऊपर भी, जो इस बात को दर्शाता है कि आकस्मिक तकलीफ, परेशानी, घटना, दुर्घटना यानी एक्सीडेंट जैसी चीज़ों से बार बार बचाएगा आपको। अंदरूनी मंगल की स्थिति तकरीबन बढ़िया है, बाहरी मंगल की स्थिति भी ठीक है। बाहरी मंगल से आने वाली ये सभी रेखाएं हिम्मती व्यक्तित्व को दर्शाती है और यहाँ से जितनी भी रेखाएं छोटी छोटी ऊपर की तरफ जा रही है ये सब व्यापारिक गुण को बढ़ाती है, यानी अर्निंग कैपेबिलिटी इंक्रीज करती है। शुक्र अच्छा है तो कॉस्मेटिक ब्यूटी और लग्जरीज क्लॉथ है, इन सब के रिगार्डिंग कोई भी काम से बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा और शुक्र आपको इसमें बहुत एक्टिव होंगे तो प्योरली लग्जरीज कंफर्ट दे देने वाले रहेंगे। जितनी आड़ी रेखा है सब अननेसेसरी वरीज देती है जो normally over thinking negative thinking के द्वारा आता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आप जो, आपको जो सजेशन दिया गया सैटर्न का, आप उसको करिए, आपका शुक्र और अच्छा होगा तो लाइफ में और ज़्यादा पॉजिटिविटी मैरिड लाइफ में, फैमिली लाइफ में बढ़ेगा, पीसफुल स्टेबलाइजेशन, प्लेजर की फुलफिलमेंट सब हो पाएगी। और यहाँ से जो कोई भी रेखा ऐसे निकलती है तो एंसेस्टर ब्लेसिंग्स या प्रॉपर्टी मिलने के चांसेस भी ये बढ़ा देता है। चंद्र के ऊपर आड़ी रेखा जब ज़्यादा हो तो ध्यान व मन थोड़ा सा ज़्यादा भटकता है। और जो मरकरी लाइन है वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग हो रही है, तो आप अपने कार्य में एकाग्रता रखें। मरकरी से लेकर के सूर्य रेखा सब मजबूत जब होगा तो और ज़्यादा तरक्की, समृद्धि व खुशहाली स्वास्थ्य संबंधी विषयों में, धन संबंधी विषयों में निश्चित रूप से आएगा। अब यहाँ लेफ्ट हैंड में भी देखेंगे कि यहाँ पर भी सीमेन लाइन एक्टिव है जो आपको अच्छा फोकस दे रही है, कंसिस्टेंटली एफर्ट लगाने की प्रेरणा दे रही है, सब बढ़िया है। लेकिन आप देख सकते हैं कि आपकी अनदर एक लाइफ लाइन निकली, उसी में से एक supportive mind लाइन निकली, फिर यहाँ लाइफ लाइन अंदर की तरफ झुक गई। तो अब ये क्या कर रही है, बार बार ध्यान में, मन में, कंसंट्रेशन में, निर्णय लेने की योग्यता में, इन सारी चीज़ों में जो है बार बार परिवर्तन करती है। इसीलिए बार बार ध्यान मन किसी भी कारण से भटकता है तो निष्कर्ष किसी भी चीज़ का ऐसी रेखा दे नहीं पाती है, इसीलिए आंतरिक रूप से संतुष्टि मिल नहीं पाता, इसलिए शनि की स्थिति दो, दोनों हथेली में तकरीबन दबी हुई है। तो इसीलिए जब आप ये रेमेडी करेंगे फोकस अच्छा बढ़ेगा और हर काम से सेटिस्फेक्शन और स्टेबिलिटी बढ़ेगा। सबसे अच्छी बात यह है हथेली में आपकी कि लाइफ लाइन की स्थिति और भाग्य की स्थिति बहुत ज़्यादा प्रबल होती दिखाई दे रही है, इसीलिए इच्छा मनोकामना की पूर्ति व स्वास्थ्य सुधार अथवा जीवन में सुख, नाम, इज्जत, सम्मान व धन, ये सारी चीज़ें निश्चित रूप से आगे चल के बढ़ने वाला है। और 47 एंड 8 में बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आपको प्रॉस्पेरिटी प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग आएगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।